मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सब एक कहानी पढ़ेंगे जिसका नाम है कितना बड़ा होता है फुट। इस कहानी को लिखा है रॉल्फ माइलर ने और इसका हिंदी में अनुवाद किया है Arvind Gupta ने। एक ज़माने में एक राजा रहता था और साथ में उसकी पत्नी यानी रानी भी। राजा रानी काफ़ी खुश थे क्योंकि उनके पास दुनिया की सभी चीज़ें थीं। परंतु जब रानी का जन्मदिन आया तो राजा के सामने भारी समस्या खड़ी हो गई। रानी जिसके पास सब कुछ था, उसे वो क्या भेंट दे? राजा ने सोचा सोचा और सोचा और अंत में उसके दिमाग में एक विचार आया, वो रानी को एक पलंग भेंट करेगा। रानी के पास कोई पलंग नहीं था, क्योंकि तब तक पलंगों का आविष्कार ही नहीं हुआ था। इसलिए रानी जिसके पास दुनिया की सभी चीज़ें थी, उसके पास भी पलंग नहीं था। फिर राजा ने प्रधानमंत्री को बुलाया और उसे पलंग बनवाने का आदेश दिया। प्रधानमंत्री ने उस्ताद बढ़ई को बुलाया और उसे पलंग बनवाने का आदेश दिया। उस्ताद बढ़ई ने अपने शागिर्द को बुलाया और उसे पलंग बनाने का आदेश दिया। पलंग कितना बड़ा होता है? शागिर्द ने पूछा, क्योंकि उस समय तक किसी ने पलंग देखा ही नहीं था, इसलिए किसी को पलंग के नाप का अंदाज़ा भी नहीं था। पलंग कितना बड़ा होता है? बढ़ई ने प्रधानमंत्री से पूछा। हम्म अच्छा प्रश्न है, प्रधानमंत्री ने जवाब दिया। फिर प्रधानमंत्री ने राजा से पूछा, पलंग कितना बड़ा होता है? राजा ने सोचा और सोचा और सोचा। अंत में उसके दिमाग में एक अच्छा विचार आया। पलंग इतना बड़ा हो जिससे रानी उस पर आराम से लेट सके। राजा ने रानी को बुलाया। उसने रानी से नए कपड़े पहनकर फर्श पर लेटने को कहा। फिर राजा ने अपने जूते उतारे और अपने बड़े बड़े पैरों से उसने रानी के चारों ओर एक चक्कर काटा। राजा ने गिना, पलंग का नाप छः फीट लंबा और तीन फीट चौड़ा होना चाहिए, तभी रानी उस पर आराम से लेट पाएगी। अब इसमें रानी के मुकुट का नाप भी शामिल था, जिसे वो कभी-कभी सोते समय पहनती थी। उसके बाद राजा ने रानी का शुक्रिया अदा किया। फिर राजा ने प्रधानमंत्री को पलंग का नाप बताया। प्रधानमंत्री ने उस्ताद बढ़ई को पलंग का नाप बनाया, बताया। उस्ताद बढ़ई ने अपने शागिर्द को पलंग का नाप बताया। इसमें रानी के मुकुट के नाप का भी शामिल था, जिसे वो कभी-कभी सोते समय पहनती थी।
शागिर्द ने अपने उस्ताद का शुक्रिया अदा किया और फिर अपने जूते उतारे। फिर उसने अपने छोटे पैरों से नापा, तीन फीट चौड़ा और छः फीट लंबा, और फिर शागिर्द ने रानी के लिए पलंग बनाया। पहली निगाह में राजा को पलंग बहुत सुंदर लगा। वो रानी का जन्मदिन आने का इंतज़ार ही नहीं कर पाया। राजा ने तुरंत रानी को बुलाया और रानी से नए कपड़े पहनने को कहा। फिर राजा ने नया पलंग लाया और उसने रानी को पलंग पर लेटने को कहा, परंतु पलंग रानी के रानी के नाप से बहुत छोटा निकला। यह देख राजा को बहुत गुस्सा आया और उसने तुरंत प्रधानमंत्री को बुलाया। प्रधानमंत्री ने फौरन उस्ताद बढ़ई को बुलाया। बढ़ई ने तुरंत दरोगा को बुलाया, जिसने फौरन शागिर्द को जेल में डाल दिया। इससे शागिर्द काफ़ी दुखी हुआ। मैंने तो पलंग ठीक नाप का बनाया था, फिर वो रानी के लिए छोटा क्यों पड़ा? शागिर्द ने सोचा और सोचा और सोचा। अंत में उसके दिमाग में एक बात आई। जो पलंग राजा के तीन पैरों की चौड़ाई और छह पैरों की लंबाई के नाप का होगा, वो निश्चित ही शागिर्द के तीन पैरों की चौड़ाई और छह पैरों की लंबाई के नाप के पलंग से छोटा होगा। अगर मुझे राजा के पैरों का नाप पता चल जाए तो मैं ज़रूर रानी के नाप का सही पलंग बना पाऊँगा, वो चिल्लाया। शागिर्द ने यह बात दरोगा को समझाई। दरोगा ने यह बात उस्ताद बढ़ई को समझाई। उस्ताद बढ़ई ने यह बात प्रधानमंत्री को समझाई और प्रधानमंत्री ने यह बात राजा को समझाई। राजा बहुत व्यस्त था, उसे जेल जाने का समय नहीं था। राजा ने अपना एक जूता निकाला, फिर उसने एक मशहूर शिल्पकार को बुलाया। शिल्पकार ने राजा के जूते जैसा हूबहू एक संगमरमर का जूता बनाया। इस जूते को जेल भेजा गया। शागिर्द ने राजा के संगमरमर के जूते से नापना शुरू किया। तीन फीट चौड़ा और छह फीट लंबा। इस प्रकार रानी के लिए सही नाप का पलंग बनाया। इधर पलंग तैयार हुआ और उधर रानी का जन्मदिन आ गया। राजा ने रानी को बुलाया और रानी से नए कपड़े पहनने को कहा। फिर राजा ने नया पलंग निकाला और रानी से उस पर लेटने को कहा। रानी पलंग पर लेटी और पलंग एकदम रानी के सही नाप का निकला। इसमें रानी के मुकुट का नाप भी शामिल था, जिसे वो कभी-कभी सोते समय पहनती थी। यह वाकई रानी में रा, ये वाकई में रानी को मिला सबसे बेहतरीन तोहफा था।
राजा बहुत खुश हुआ। उसने झट से बड़ई के शागिर्द को जेल से बुलाया और उसे राजकुमार बना दिया। राजा ने बड़े जलसे का आदेश दिया। जलसे में बहुत लोगों ने भाग लिया और छोटे शागिर्द की प्रशंसा की। उसके बाद से जब किसी को कोई चीज़ नापने की ज़रूरत होती तो वह हमेशा राजा के जूते का ही इस्तेमाल करते थे। और जब कभी कोई कहता, मेरा पलंग छः फीट लंबा और तीन फीट चौड़ा है तो सब लोग पलंग के सही नाप को झट से समझ जाते थे।